हजारों स्टूडेंट्स आज मुझसे डिजिटल मार्केटिंग सीख रहे हैं हिंदी में, और एक कॉमन प्रश्न है जो हमेशा मेरे पास आता है, सर हम एक छोटे बिजनेसमैन हैं, हम Retailer हैं, हमारी छोटी दुकान है, छोटा सा कोई हमारा काम है, तो ये डिजिटल मार्केटिंग का जो भी नॉलेज आप हमें देते हैं, जो भी टेक्निक्स Strategies आप हमें सिखा रहे हैं, ये हम अपने रिटेल बिजनेस में, अपने स्मॉल बिजनेस में, अपने छोटे बड़े उद्योग में इसका प्रैक्टिकल उपयोग कैसे करें, प्लीज हमें समझाइए। आज इस Video में मैं आपको यही सब कुछ समझाने वाला हूं। मेरा नाम संदीप बंसाली है, मैं डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूं हिंदी में और समझाता हूं कि कैसे डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर, अपनाकर आप अपनी जिंदगी में पैसे कमाने के नए नए रास्ते खोल सकते हो। ये सब कुछ मैं करता हूं मेरे स्कूल में। मेरी स्कूल का नाम Digital Azadi स्कूल है और यहां पर अलग-अलग कोर्सेज में मैं ये सिखाता हूं। आइए आज हम बात कर रहे हैं कि डिजिटल मार्केटिंग के नॉलेज, टूल्स, टेक्निक्स, Strategies, ये सब कुछ एक स्मॉल बिजनेसमैन या Retailer अपने फायदे के लिए कैसे यूज कर सकता है। इसमें डीप जाने के लिए मैं आपके साथ मेरा Mindmap शेयर कर रहा हूं। यह एक इतनी छोटी सी बात है कि अक्सर नजरअंदाज कर दी जाती है। अगर आप एक छोटे बिजनेसमैन हैं, रिटेल की आपकी कोई दुकान है, कोई ऑफिस है, आप डॉक्टर, वकील या इस प्रकार के किसी सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस में है, प्रोफेशनल है, बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर का डेटा एकत्र करना। फॉर एग्जाम्पल, आज मेरी साड़ियों की दुकानें हैं, तो मेरी दुकान में एंट्री करते ही एक रजिस्टर रखा होता है जहां मेरा वॉचमैन का ये काम है कि वो हर किसी का नाम और मोबाइल नंबर कम से कम ले ले, हो सके तो ईमेल आईडी भी जमा कर ले। जब मैंने ये साल डेढ़ साल कंसिस्टेंटली किया तो आज मेरे पास करीबन 15 से बीस हजार ईमेल आईडीज और करीबन पचास हजार मोबाइल नंबर्स हैं मेरे लोकल बिजनेस के इर्द गिर्द वाले लोगों के, जो मेरी दुकान, मेरी ऑफिस, मेरी संस्था में आते हैं और मेरे एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं। ये डेटा जो है ये बहुमूल्य है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। और अगर आप एक छोटे बिजनेसमैन Retailer हैं और अपना डेटा इकट्ठा नहीं करते तो आज से ही इसे शुरू कर दीजिए। ये आगे चल के आपकी संपत्ति बन जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाएगा, इसकी मैं आपको गारंटी देता हूं।
आइए अब आपको बता रहा हूं कि डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया में वो कौन सी ऐसी 10 इफेक्टिव Strategies है जो हर बिजनेसमैन, हर छोटे Retailer को हमेशा हमेशा यूज करनी चाहिए। इन 10 Strategies में सबसे पहली Strategy जो है वो है अपनी वेबसाइट बनाना। अब कई बार क्या होता है कि छोटे बिजनेसेस और छोटे दुकानदार इस सोच में अटक जाते हैं, ये सोचते हैं कि हम कोई अमेजॉन थोड़ी हैं, हम कोई जबोंग थोड़ी हैं, हम कोई मीशो थोड़ी है कि हमारी वेबसाइट पे लोग आएंगे और परचेस करेंगे और हमें पैसे मिलेंगे। फिर अगर प्रोडक्ट्स डालने हैं तो इतने फोटो कौन निकालेगा, इतने डिस्क्रिप्शन कौन डालेगा, इसे संभालेगा कौन। और इसी माइंडसेट के इश्यू में हम अपनी वेबसाइट नहीं बनाते। दरअसल हम सबको, अगर हम Retailer हैं, छोटे बिजनेसमैन हैं, तो हम सबको अपनी वेबसाइट बनाना कंपलसरी है। ये वेबसाइट इसलिए बनानी चाहिए क्योंकि ये वेबसाइट जो होती है ये आपकी ऑनलाइन प्रेजेंस होती है, ये आपकी ऑनलाइन पहचान होती है, ऑनलाइन दुकान होती है। और बिल्कुल जरूरी नहीं है कि अगर आपने वेबसाइट बनाया है तो उस पर आप अपनी चीजें बेचे ही। अगर आपके कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो आप ऑनलाइन नहीं बेच सकते, आपका कस्टमर जो है वो ऑनलाइन परचेज करने वाला कस्टमर नहीं है, तो भी it's okay, लेकिन आप अपनी वेबसाइट 100% बनाइए क्योंकि ये आपकी डिजिटल पहचान बन जाती है। हो सके तो प्रोडक्ट्स बेचिए, ई कॉमर्स वेबसाइट बनाइए, वरना एक नॉर्मल वेबसाइट भी बनानी जरूरी है। यह आपको Local Listing करने में हेल्प करती है। जब लोकली लोग आपको ढूंढते हैं गूगल पर तो गूगल आपको प्रेफर करता है अगर आपके पास अपनी वेबसाइट है तो। अगर आप अपने Business के लिए एड्स रन करना चाहते हैं, Facebook ad, Google ad, YouTube ad, तो आपके पास अपनी वेबसाइट होना, उसके ऊपर प्राइवेसी पॉलिसी का पेज होना एक लेवल के बाद जरूरी हो जाता है। इसीलिए technique number one, strategy number one ये है कि अपनी वेबसाइट बना लीजिए। चाहे आपका माइंड आपको एक हजार रीजंस दे कि नहीं करो, मत करो, नहीं कोई फायदा होगा या जो भी है, लेकिन वेबसाइट बनाना मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है। सेकंड Strategy है कि अपनी गूगल की लिस्टिंग इमीडिएटली करवा लीजिए। गूगल की लिस्टिंग कराने का जो प्रोसीजर है वो है गूगल माय बिजनेस पे आप चले जाइए। गूगल माय बिजनेस पे आप अपने ईमेल आईडी से एक अकाउंट ओपन कीजिए, वहां पर अपने Business का प्रोफाइल बनाइए। ये Digital Azadi के एसईओ कोर्स में तो मैं आपको सिखाता ही हूं, कई बार मेरे यूट्यूब चैनल पर मैंने कई वीडियोस डाले हैं, कई बार फेसबुक पर भी मैंने एक्सप्लेन किया है कि ये कैसे किया जाता है। एक छोटे Business और एक Retailer के लिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप गूगल माय बिजनेस पे अपने Business को एस्टैब्लिश कीजिए।
ऑटोमेटिकली आप गूगल मैप्स पे आ जाते हो क्योंकि वो आपका लोकेशन ट्रेस कर लेता है। आप अपना एड्रेस जो है वो गूगल से वेरीफाई कर लीजिए। जब आप गूगल माई बिजनेस में जाओगे, अपना नाम डालोगे, एड्रेस डालोगे, तो वहां पे एक ऑप्शन होता है अपनी एड्रेस वेरीफाई करने का। जब आप उसे क्लिक करोगे तो गूगल आपको एक लेटर भेजता है पोस्ट से, फिजिकल लेटर, उसमें एक कोड होता है। वो कोड जब आप वहां पे डाल दोगे, यानी लेटर आने के बाद जब आप वो कोड वहां पे डाल दोगे तो आपका एड्रेस वेरीफाई हो जाता है, आपको टिक मार्क मिल जाता है कि ये Google my business verified address है। उसी गूगल माई बिजनेस में एक लास्ट टैब है जहां पे आप अपनी वन पेज की वेबसाइट बना सकते हो। तो अगर आपको अपने डोमेन का खर्चा नहीं करना है, अगर आपको होस्टिंग का खर्चा नहीं करना है, तो गूगल माई बिजनेस पे अपने बिजनेस को रजिस्टर कर लो और वहीं पे लास्ट ऑप्शन है गूगल वेबसाइट का, अपनी एक पेज की सिंपल सी वेबसाइट खड़ी कर दो। ये हेल्प करता है आपको लोकल डिटेक्शन में। जैसे मेरी साड़ियों की दुकान है और अगर मेरे दुकान के इर्द गिर्द के पांच दस किलोमीटर में कोई सर्च करे बेस्ट साड़ी शॉप, तो गूगल प्रेफर करेगा हमारी दुकानों को उसे दिखाने में, ना कि कोई दिल्ली या बैंगलोर या चेन्नई वाली दुकान दिखाएगा। इसे लोकल प्रमोशंस कहते हैं। लोकल बिजनेस को प्रमोट करता है फेसबुक भी, गूगल भी, और ये ऑटोमेटिकली आपको बिजनेस बढ़ाने में हेल्प करता है। अगर आप गूगल माई बिजनेस पे एक बार आ जाते हो तो वो लिंक अपने चाहने वालों के साथ, अपने कस्टमर्स के साथ शेयर कीजिए और उस पे जितनी हो सके उतनी फाइव स्टार की रेटिंग्स ले आइए। ये रेटिंग्स आपको कस्टमर्स को खींचने में, अट्रैक्ट करने में बहुत ज्यादा उपयोगी पड़ती है और ये आपने खुद भी किया होगा और आपने खुद भी इसका अनुभव लिया होगा। अक्सर जब हम किसी होटल की तरफ जाते हैं, सोचते हैं कि कहीं बाहर खाना खाना है, तो हम होटल्स की लिस्ट देखते हैं और रेटिंग चेक करते हैं किसकी रेटिंग अच्छी है। होटल से लेकर सिनेमा से लेकर मॉल से लेकर आज दुकानों तक हम रेटिंग्स के ऊपर डिपेंडेंट से हो गए हैं। इसीलिए अपने बिजनेस की अच्छी रेटिंग्स बनाकर रखिए, बहुत ज्यादा जरूरी है। गूगल के साथ अदर लोकल लिस्टिंग्स जो हैं, जैसे Just Dial, India Mart, Yellow Pages, Sulekha, ये जो सारी वेबसाइट्स हैं जो आपको सपोर्ट करती हैं लोकल लीड्स जनरेट करने में, कई सारी इन सर्विसेज पर एक पोर्शन होता है जो फ्री होता है, जहां पे वो आपको फ्री लिस्टिंग देते हैं। कम से कम वो फ्री लिस्टिंग कर लीजिए। अगर आप थोड़े से पैसे देकर कोई पेड सर्विस भले महीने दो महीने के लिए ही ले सकते हैं तो वो भी लेना अच्छी बात है। अगर नहीं तो कम से कम फ्री लिस्टिंग इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे आप कर लीजिए, क्योंकि गूगल देख रहा है।
गूगल ये देख रहा है कि गूगल के पास तो आपका अच्छा रिफ्लेक्शन है, इमेज जो है वो अच्छी है कि ये बिजनेस है, लेकिन गूगल ये भी देख रहा है कि मेरे साथ और कौन-कौन से ऐसे सर्विस वाले हैं जो इस पर्टिकुलर बिजनेस को प्रमोट कर रहे हैं। इसलिए सिर्फ गूगल पर डिपेंडेंट ना रह के बाकी के लोकल लिस्टिंग्स पर भी अपने बिजनेस का रजिस्ट्रेशन करा लेना चाहिए। टेक्निक नंबर थ्री है, Marketplaces पर अगर आप अपना सामान बेच सकते हैं तो बेचना शुरू कीजिए। कौन सी मार्केट प्लेस की बात कर रहा हूं मैं? मैं बात कर रहा हूं Amazon, Facebook market place, Flipkart, Meesho, Udaan, ये जो सारी वेबसाइट्स हैं जो कि ई मार्केट प्लेसेस हैं। अगर आपके पास ऐसा प्रोडक्ट है जो आप कंसिस्टेंटली बेच रहे हैं, उसमें ज्यादा वेरिएशन नहीं है और आप इन ई कॉमर्स वेबसाइट्स पर बेच सकते हैं, तो आहिस्ते आहिस्ते एक एक करके सारे प्लेटफॉर्म्स पे रजिस्टर करना शुरू कीजिए और इन पर भी अपनी सेलिंग आहिस्ते आहिस्ते शुरू कीजिए। थोड़े समय में आप ये जानोगे कि आपके बिजनेस का एक बड़ा टर्नओवर का पार्ट इन वेबसाइट से आना शुरू हो जाएगा। भले ही ये आपसे कमीशन ज्यादा लेते हैं, इनके कुरियर के चार्जेस काफी है, आपको बचता ज्यादा नहीं है, लेकिन इन पर आप काम करना शुरू कर दीजिए। आज नहीं तो कल ये आपके लिए प्रॉफिटेबल साबित होगा, गारंटीड। चौथी टेक्निक है, फेसबुक का पेज और ग्रुप आप क्रिएट कीजिए। अपने बिजनेस के नाम से एक बिजनेस पेज क्रिएट कीजिए और अपने ही बिजनेस के नाम से एक ग्रुप क्रिएट कीजिए। जैसे मैंने Digital Azadi का पेज भी बनाया है, Digital Azadi का ग्रुप भी बनाया है, और इन दोनों पर आप सोशल मैसेजेस डालिए। आप किसी त्योहार के लिए ग्रीटिंग्स डालना चाहते हैं, कोई मोटिवेशनल कोट्स डालना चाहते हैं, या अभी देश में जो हो रहा है, करंट सिचुएशंस जो है, करंट अफेयर्स जो है, उस पर कोई चर्चा चलाना चाहते हैं, तो ये सब कुछ आपको आपके फेसबुक के पेज और ग्रुप पर ही करना चाहिए, किसी और प्लेटफॉर्म पर नहीं, क्योंकि फेसबुक पर अब ऑर्गेनिक जो है वो इस प्रकार का ही बचा है। अगर आप प्रोडक्ट्स प्रमोट करना चाहते हैं तो मैं रेकमेंड करता हूं कि आप इंस्टाग्राम पर अपना शॉप बनाइए, और इंस्टाग्राम पर ये सारे जो हैं सोशल मैसेजेस, फेस्टिवल ग्रीटिंग्स, ये सब मत डालिए, सिर्फ अपने प्रोडक्ट्स डालिए, उनकी कीमतें डालिए और सीरियस जो लोग आपको कमेंट करते हैं उनके साथ इंटरैक्शन शुरू कीजिए। इंस्टाग्राम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है आज के समय में जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं कि ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव है जहां पर लोग सीरियस है। फेसबुक से ज्यादा आप इंस्टाग्राम पे फोकस कीजिए, ये आपके लिए फायदेमंद होगा।
छठी Strategy है कि अपना यूट्यूब का चैनल बना लीजिए। कई बार मुझसे लोग कहते हैं, सर मैं क्या यूट्यूब का चैनल बनाऊं, मैं क्या बताऊंगा वहां पर, मैं क्या वीडियो डालूं, क्या कंटेंट डालूं, कुछ समझ नहीं आता। मुझे भी ये प्रॉब्लम थी। अब मेरी साड़ियों की दुकान है तो मैं यूट्यूब के चैनल पर क्या डालूं? मैंने वहां पे आहिस्ते आहिस्ते कंटेंट डालना शुरू किया, लोगों को वैल्यू देनी शुरू की। कितने प्रकार की साड़ियां मिलती हैं इंडिया में, उसकी नॉलेज दी। कितने प्रकार से साड़ियां ड्रेप कर सकते हो, उसकी नॉलेज दी। कौन सा मटेरियल लगभग किस पैसे में आता है, कितनी कॉस्टिंग होती है साड़ियों की, कैसे कैलकुलेट करना चाहिए, ये सिखाया। कौन सा सिल्क अच्छा है, कौन सा सिल्क आर्ट सिल्क है, कैसे फंसाया जाता है कस्टमर को, इसका नॉलेज देना शुरू किया। आहिस्ते आहिस्ते ये जब मैंने वैल्यू दी तो मेरी फॉलोइंग बढ़ गई और लोगों का एक विश्वास बढ़ गया कि ये जो बंदा है, ये जो बिजनेस है, ये ऑथेंटिक है, जेन्यून है, इसे पता है कि ये क्या कर रहा है और तभी इतनी कॉन्फिडेंटली हमसे बातें कर रहा है। तो अपने बिजनेस का यूट्यूब का चैनल बनाइए, उस पर कस्टमर के रिव्यूज डालिए। कस्टमर के रिव्यूज अगर आपके चैनल पर हैं तो ऑटोमेटिकली लोग इसे देखना पसंद करते हैं। अगर कोई नया प्रोडक्ट आपके पास आता है तो उसका रिवील या फर्स्ट टाइम आप उसे ओपन कर रहे हैं, अनबॉक्सिंग जिसे कहते हैं, ये दीजिए। और अभी जो मैंने समझाया वैल्यू वीडियोस, ये क्रिएट करना शुरू कीजिए। चाहे आप किसी भी बिजनेस में हो, चाहे आपका पान का ठेला हो, पान का स्वाद लेने के बाद कस्टमर ने कैसे एंजॉय किया वो रिव्यू डालिए। कोई नए प्रकार का पान आपने आज बनाया, उसका प्रोडक्ट रिवील कीजिए और आपका पान खाने से कितना मजा आता है, कितने प्रकार के पान हैं, कौन सा पान हेल्दी है, कौन सा नहीं है, पान कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, क्या अवॉइड करना चाहिए, क्या प्रिफर करना चाहिए, ये सारी चीजें आप उसमें डाल सकते हो वैल्यू में। तो आप अपने बिजनेस के लिए अपनी वैल्यू खुद ढूंढिए और उसके वीडियोस डालना शुरू कीजिए, इसे हल्के में मत लेना। यह है यूट्यूब चैनल। गाइस, क्या मेरे साथ हैं? जो कुछ भी मैं यहां पे आप लोगों से बातें कर रहा हूं, सिखा रहा हूं, क्या आपको समझ में आ रहा है? अगर मेरे साथ हैं तो एक बार कमेंट में, चैट में टाइप कीजिए विथ यू। क्या मेरे साथ हैं? विथ यू टाइप कीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं। सेवेंथ Strategy है लीड जनरेशन की। सबसे इंपॉर्टेंट आपके बिजनेस के लिए नए कस्टमर्स, नए लीड्स को जनरेट कैसे करेंगे? व्हाट्सएप पर चैट करके और मैसेंजर को एक्टिवेट करके। अब ध्यान देना, फेसबुक का ग्रुप और पेज आपने बना लिया, इस पर व्हाट्सएप जो है ये इंटीग्रेटेड है।
जब आप फेसबुक के पेज पे जाओगे आपको ऐड अ बटन नाम का एक बटन दिखाई देगा, उस बटन को दबाइए और उसके साथ अपना व्हाट्सएप जोड़ दीजिए। मैसेंजर तो जुड़ा हुआ होता ही है, अपने फोन में आप मैसेंजर का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जब भी कस्टमर आपके पेज और ग्रुप के साथ इंटरैक्ट करेगा या इंस्टाग्राम पर आपको देखेगा, इमीडिएटली आपको वहीं से डायरेक्टली मैसेज करेगा। जब आपको मैसेज आता है और अगर आप तुरंत उसे रिप्लाई देते हैं तो ये फेसबुक देख रहा है कि आप कितने इंटरैक्टिव हैं। अगर आपका इंटरैक्शन अच्छा है तो वो प्रमोट करेगा आपको, और जो भी कस्टमर आपके साथ इंटरैक्ट करेगा ऑटोमेटिकली वो आपके साथ जुड़ जाएगा। इसी प्रकार से व्हाट्सएप कम्युनिकेशन का जो बटन है ये आप अपनी वेबसाइट पे भी डाल सकते हैं कि अगर आप इंस्टेंटली हमसे बात करना चाहते हैं तो यहां क्लिक कीजिए और एक इंस्टेंट चैट आप उनके साथ शुरू कीजिए। ये लीड जनरेट करने का एक बहुत अच्छा तरीका है। हालांकि यूट्यूब आपको डायरेक्टली व्हाट्सएप का बटन डालने की परमिशन नहीं देता, लेकिन यूट्यूब के वीडियो डिस्क्रिप्शंस में या इस प्रकार के वीडियो जब आप बनाते हैं तब एक कॉल टू एक्शन दीजिए। जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि डिजिटल मार्केटिंग अगर आपको फ्री में सीखना शुरू करना है तो मेरा सुनीति नाम का कोर्स है, Digital Azadi डॉट कॉम पे जाइए, सुनीति का कोर्स है, कूपन कोड दिया हुआ है, वो डालिए और फ्री में लीजिए और सीखना शुरू कीजिए। ये ज्ञान फ्री है। जैसे मैंने अभी कहा, ये कॉल टू एक्शन है। ये कॉल टू एक्शन आपको आपके यूट्यूब के वीडियोस में देने चाहिए और डिस्क्रिप्शन में डालना चाहिए ताकि लोग आसानी से आपको ढूंढ पाए। ओके, ये है लीड जनरेशन। आगे आठवीं टेक्निक है कि अपने इवेंट्स आप प्रमोट कीजिए। जब भी साल भर में आपके पास कोई सेल लगता है, जैसे मॉनसून सेल लगता है या कुछ ग्रोसरी वाले वेनसडे को सबसे सस्ता दिन या ट्यूसडे को सबसे किफायती दिन ऐसे मानकर चलते हैं और उसका प्रमोशन करते हैं। कभी-कभी आपके शॉप की एनिवर्सरी होती है कि भाई हमारे दुकान को एक साल पूरा हुआ, दो साल पूरे हुए, पांच साल पूरे हुए। ऐसे समय में जब आप एक इवेंट के बारे में कॉन्सेप्चुअलाइज करते हैं, एक मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी बनाते हैं, तब आपको Facebook ads, Insta ads, Google ads और यूट्यूब एड्स का इस्तेमाल करना चाहिए। भले ही उसमें दो पांच हजार रुपए का खर्चा हो, वो कीजिए, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा ब्रांडिंग होती है। ऑटोमेटिकली लोग आपकी तरफ एक स्थापित बिजनेस की नजर से देखते हैं। तो प्रमोट योर इवेंट्स। आगे बढ़ते हुए वन डे स्पेशल, मानकर चलिए कि कोई एक पर्टिकुलर दिन है जब आपका बिजनेस स्लो होता है।
जैसे मेरे साड़ी के बिजनेस में मैंने देखा है कि संडे बहुत चलता है क्योंकि लोगों को छुट्टी होती है, तो मंडे जो है वो थोड़ा स्लो होता है, तो मैं वन डे स्पेशल रन करता हूं। सोमवार को सुबह सुबह मैं एक एसएमएस मार्केटिंग और व्हाट्सएप मार्केटिंग कर देता हूं, लोगों को मैसेजेस भेजता हूं कि अगर आज आप परचेस करोगे तो हम आपको फाइव परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट देंगे। और आपको करना कुछ नहीं है, आपके मोबाइल में ये जो एसएमएस आया है ये बिलिंग काउंटर पे दिखाना है, या जो कूपन मैंने आपको व्हाट्सएप किया है वो आपको आज के लिए दिखाना है, वन डे स्पेशल। इससे होता क्या है? इससे होता यह है कि जो दिन आपके लिए स्लो होते हैं वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं। अगर कोई परचेस करने निकल रहा है और उसे ये मैसेज आ जाए तो वो प्रेफर करता है कि चलो इनका स्पेशल है तो चेक कर लेते हैं, और ये बिजनेस बढ़ाने की एक सिंपल टेक्निक है। ओके, तो फाइव परसेंट ऑफ आप दे सकते हैं स्लो डेज के लिए। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है, आप अपनी स्ट्रैटेजी खुद बनाइए। उसके लिए एसएमएस और व्हाट्सएप मार्केटिंग का इस्तेमाल कीजिए, जो मैं आपको Digital Azadi के कोर्सेज में सिखाता हूं। और कस्टमर का लीड अगर आप ले सकते हैं कि उनका बर्थडे कब है, एनिवर्सरी कब है, तो उन्हें स्पेशल फील कराने के लिए आप ऑटोमेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कई सारे सीआरएम मिलते हैं, कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर आते हैं जिनका आप यूज ले सकते हैं, जहां पर आपके कस्टमर के बर्थडे के दिन उन्हें एक स्पेशल मैसेज जाता है। आप उन्हें विश करते हैं हैप्पी बर्थडे और कहते हैं कि आज का दिन आपका स्पेशल बनाने के लिए हम आपको टेन परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं, आप अपने फैमिली के साथ आइए और अपना बर्थडे हमारे साथ सेलिब्रेट कीजिए। इस प्रकार के जब आप मैसेजेस देते हैं तो आपके कस्टमर के साथ आपका रिलेशन लाइफ लॉन्ग वाला बन जाता है, लाइफ लॉन्ग रिलेशन बन जाता है। और दसवीं टेक्निक जो है वो है ब्रांड बिल्डिंग। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग यूज कर रहे हैं अपने बिजनेस में और लंबा सोचते हैं तो अपने बिजनेस को ब्रांड बनाइए। ब्रांड बनाने के लिए ब्रांड की यूनिफॉर्मिटी होना बहुत जरूरी है। आपके दुकान के बाहर के बोर्ड से लेकर विजिटिंग कार्ड से लेकर हर एड में जो भी लोगो आप यूज करते हैं, जो भी कलर्स आप इस्तेमाल करते हैं, वो एक जैसे होंगे तो लोग इजीली आइडेंटिफाई करेंगे आपसे। स्पीड में जाती हुई कार भी एक नजर आपकी दुकान को देख ले तो रजिस्टर करेगी, अरे हाँ इसकी एड हमने देखी थी। इस प्रकार की जो रिलायबिलिटी है, इस प्रकार की जो आइडेंटिफिकेशन है वो इमीडिएट होनी जरूरी है। लोगों ने आपके साथ रेजोनेट करना जरूरी है, इसलिए यूनिफॉर्मिटी बहुत जरूरी है। आप अपने लोगो और कलर्स फिक्स कर लीजिए। साथ में एक आइडिया आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं कि हो सके तो फेसबुक, इंस्टाग्राम या यूट्यूब पर एक छोटा बजट रखिए, भले रोज का दो सौ रुपया हो, तीन सौ रुपया हो, छोटा बजट, भाई महीने का दस पंद्रह हजार रुपया हुआ, इतने छोटे बजट की आप एक एड बनाइए और उसे रीच या अवेयरनेस कैंपेन में लंबे समय तक रन कीजिए। जब आप इसे लंबे समय तक रन करते हैं और उसकी जो डेमोग्राफिक है, उसका जो एरिया है, वो आपके Business के इर्द गिर्द वाला सिलेक्ट करके रखते हैं, तो आपके आसपास के लोगों को ये लगता है कि यार ये बहुत बड़ा ब्रांड है। आप देखो एक समय पर गो डैडी की एड आ रही है और बार बार हरिओम साड़ी डेपो की एड आ रही है। एक बार कोका कोला की एड आती है, एक बार हरिओम साड़ी डेपो की एड आती है। आपके लोकल में ये सब चल रहा है, बाकी के जो ब्रांड्स हैं वो ग्लोबल कर रहे हैं और आप लोकल कर रहे हैं, लेकिन आपकी तुलना उनके साथ शुरू हो जाती है। ऑटोमेटिकली कस्टमर को ये फील आ जाता है कि आपकी दुकान जो है वो बहुत बड़ी ब्रांड है और फिर वो आपके लॉयल कस्टमर्स बन जाते हैं। ये छोटे बजट में लंबे समय तक जब आप ब्रांडिंग या अवेयरनेस की कैंपेन्स चलाते हो तो आपको इसका फायदा होता है। साथ में कंटेंट मार्केटिंग करते रहिए। अगर वेबसाइट बनाई है तो उस पर ब्लॉग्स डालते रहिए, नई नई चीजों के बारे में डिस्कशन कीजिए। गूगल को पता चल जाएगा कि आप नई नई चीजें डाल रहे हैं, ऑटोमेटिकली ऑर्गेनिक ट्रैफिक आपकी वेबसाइट पर, आपके गूगल माई बिजनेस के पेज पे आना शुरू हो जाएगा। सेम यूट्यूब चैनल के साथ कीजिए। आपकी दुकान में, जैसे मेरी दुकान में कोई दुल्हन साड़ी खरीदने आती है तो मैं उसे कन्विंस करता हूं कि मैडम क्या हम आपको प्रमोट करें, आपका साड़ी पहनने से पहले का एक फोटो लेते हैं और आप हमारे शादी वाला जो लिबास है, जो लहंगा है या जो साड़ी है वो पहनिए, उसके बाद का फोटो लेंगे, बिफोर आफ्टर बना के हम यूट्यूब पे डालते हैं, फेसबुक के पेज पे डालते हैं, ग्रुप पे डालते हैं। लोगों को अच्छा लगता है कि उन्हें फ्री प्रमोशन मिला। हमारे लिए फ्रेश फ्रेश कंटेंट आने लगता है। जो लोग रिलेटेड सर्चेस करते हैं उन्हें ये सब जब दिखता है तब ऑटोमेटिकली वो मुझे बाकी की दुकानों से ज्यादा प्रेफर करते हैं। ये है इस समय का इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट कि कैसे डिजिटल मार्केटिंग को छोटे बिजनेस, छोटे रिटेलर्स, छोटे उद्योग, छोटे सर्विस वाले, डॉक्टर, वकील, ये जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वाले हैं, ये डिजिटल मार्केटिंग के इकोसिस्टम को अपने फायदे के लिए कैसे यूज कर सकते हैं। ये सब डेटा मैं आपको आज यहां पे दे रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि ये सब सीख कर, अपना कर, यूज करके आप अपनी कमाई, अपना बिजनेस बढ़ाओगे। गाइस, ये सारी टेक्निक्स, ये सारी आइडियाज के साथ अगर आप रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि हाँ ये सब इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं इसका बहुत फायदा होगा, तो इस वीडियो को आप प्लीज अपने इकोसिस्टम में, अपने फेसबुक पर या जहां कहीं भी आप चाहते हैं वहां शेयर कीजिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये नॉलेज जन जन तक पहुंचे। एक कॉमन इंसान डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर अपने फायदे के लिए यूज कर पाए, क्योंकि मैं निकल पड़ा हूं एक मिशन पर। मैं हेल्प करना चाहता हूं कम से कम 10 लाख लोगों को कि वो मुझसे डिजिटल मार्केटिंग का ज्ञान पाएं, उसे इस्तेमाल करें और अपनी जिंदगी में पैसे कमाने के नए नए रास्ते खोल पाएं। Thank you so much for joining. Please अगर आपको वैल्यू मिली हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। हर कमेंट मैं खुद पढ़ रहा हूं और मैं खुद उसका रिप्लाई देता हूं। जय हिंद।